जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है दूसरों कुरिन्थियों की पुस्तक, उसका तीसरा अध्याय और उसका सोलहवां वचन। वचन कहता है, परंतु जब कभी कोई मनुष्य प्रभु की ओर फिरता है तो वो पर्दा हटा लिया जाता है। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए। दोस्तों, ये पर्दा आया कहां से? कैसे ये पर्दा हम-, हमारे जीवन में आया? ये पर्दा अविश्वास की ओर से आया है। जब हमने परमेश्वर की ओर अविश्वास किया, जब हमने उसकी इच्छाओं पर अविश्वास किया, जब हमने उसकी योजनाओं पर अविश्वास किया, तो ये पर्दा हमारी आंखों के सामने आ गया। दोस्तों, परमेश्वर ने हमें अपनी समानता अपने स्वरूप में रचा। उसने हमारे संग संगति करनी चाहिए। वो आदम के संग संगति करता था, उसके संग चलता था, उसके संग विचार विमर्श करता था, प्यार करता था। हालेलुया। लेकिन उस प्यार को आदम समझ नहीं पाया और पाप उसके अंदर आया। उसकी आज्ञाओं को ना चलते हुए उसने पाप को अपनाया। हालेलुया। और वो धरती पर आ गया, अदन की वाटिका से बाहर आ गया। हालेलुया। तो वो पर्दा परमेश्वर की ओर से हमारे जीवन में आ गया क्योंकि हमने अविश्वास किया। हालेलुया। इसीलिए रोमियो की पत्री उसका पहला अध्याय उसका तेईसवां और पच्चीसवां वचन कहता है कि उन्होंने अविनाशी परमेश्वर की महिमा को नश्वर मनुष्य, पक्षियों, चौपायों और रेंगने वाले जंतुओं की मूर्ति की समानता में बदल दिया, क्योंकि उन्होंने परमेश्वर की सच्चाई के बदले झूठ को अपनाया और सृष्टि की आराधना और सेवा की, न कि सृष्टिकर्ता की, जो सर्वदा धन्य है। आमीन। हालेलुया। हे पिता परमेश्वर, तू महिमा और आदर के योग्य है। परमेश्वर, परमेश्वर ने हम सबको बताया कि वो कौन है। परमेश्वर ने शुरू से, जब से उत्पत्ति बनी तब से उसने बताया कि मैं कौन हूं और मैं तुमसे क्या चाहता हूं, मैं तुमसे क्या प्यार करता हूं, मैं कि तुमसे कितना प्यार करता हूं। इसलिए उसने अपने इकलौते पुत्र का बलिदान दिया और उसको धरती पर भेजा। हालेलुया। लेकिन जब हमने शरीर की वासनाओं में, शरीर की अभिलाषाओं में फंसकर अपने शरीर को महत्व देना शुरू किया तो वो पर्दा हमारे सामने आ गिरा और वो पर्दा हमें सच्चाई को देखने नहीं देता है, उस सर्वशक्तिमान के पास जाने नहीं देता है। वो पर्दा हमें हमारे पाप से, हमारे पाप के अंदर हमें पूरी तरीके से, पूरी तरीके से हमें दास बना देता है वो पर्दा। हालेलुया। दोस्तों, याद करिए एक चरित्र को, उसका नाम था सॉल, जो समझता था कि वो परमेश्वर के वाचा को समझता है, वो उस व्यवस्था को जानता है, लेकिन वो परमेश्वर को नहीं जानता था, वो परमेश्वर की इच्छाओं को नहीं जानता था। वो समझता था कि मैं वाचा को समझता हूँ, मैं व्यवस्था को जानता हूँ, लेकिन वो परमेश्वर के विरुद्ध काम करता था, परमेश्वर के अच्छा, परमेश्वर की इच्छा के विरुद्ध काम करता था। हालेलुया।
लेकिन जब सॉल पॉल बना, जब उसने अपना मन फैलाया, जब वो परमेश्वर के करीब आया, जब उसने जाना, तो वो पर्दा उसके जीवन से हट गया। वो पर्दा उसके जीवन से हट गया। और आप जानते हैं कि इतिहास बना और पौलुस ने अद्भुत आशीषित वचन हमें दिए और उन वचनों के द्वारा आज हमें जीवन मिलता है, हमें ज्योति मिलती है, हमें सुख मिलता है। और इसीलिए फिलिप्पियों की पत्री उसका पहला अध्याय उसका 21वां वचन कहता है, क्योंकि मेरे लिए जीवन जीवित रहना तो मसीह है और मरना लाभ है। हालेलुया। वो पर्दा हमें जब हमारे जीवन से उठ जाता है, वो पर्दा जब हम हमारे आंखों के सामने से उठ जाता है, तो हम उस पिता परमेश्वर के सच्चे प्यार को जान लेते हैं, उस सच्ची पवित्रता को जान लेते हैं, हम उस संबंध को जानते हैं जो है, जो परमेश्वर और हमारे बीच है और यीशु मसीह के द्वारा बना है। उस संबंध को हम जानते हैं, उसकी शक्ति को जानते हैं और सुरक्षा को पाते हैं, उस शांति को पाते हैं अपने जीवन में जो परमेश्वर की ओर से आती है। तो दोस्तों, अगर कोई भाई कोई बहन आपके जीवन में अगर आपको मिलता है और उसके सामने, उसकी आंखों के सामने ये पर्दा है, तो प्लीज़ कोशिश करिए उसे ये ज्ञान देने की, ये समझ देने की, और वो पर्दा ताकि उठ जाए, ताकि वो विश्वास करे और वो पर्दा उसके सामने से उठ जाए। आइए हम प्रार्थना करते हैं। हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर का कि परमेश्वर ने हमारी आंखों के सामने से वो पर्दा हटा दिया और हम उस सच्चाई को जान पा रहे हैं, हम उस हकीकत को समझ पा रहे हैं और उस प्यार को हम अपना पा रहे हैं जो परमेश्वर की ओर से हमें मिल रहा है मुफ्त में। और परमेश्वर का आशीष, परमेश्वर का अभिषेक, परमेश्वर की प्रतिज्ञाएं, परमेश्वर के वचन हमारे लिए जीवित हैं, हमें जीवन देती हैं और हमें शक्ति प्रदान करते हैं। इस सुबह परमेश्वर सुनने वाले हर भाई बहन के लिए तेरा आशीष मांगता हूँ, बुद्धि मांगता हूँ, समझ मांगता हूँ, ताकि जो पर्दा इनके जीवन से हट गया है परमेश्वर, वो कभी वापस ना आए परमेश्वर, और विश्वास इनके जीवन में चट्टान की तरह मजबूत बना रहे। यीशु मसीह के पवित्र सामर्थ्य नाम से मांगते हैं, आमीन, आमीन, आमीन।